असलाम अलेकूम, इस question में हमें एक matrix A given है, ठीक है square matrix ही है और हमने क्या find करना है, इसकी characteristic equation find करनी है characteristic equation होती है, A minus lambda identity का determinant equals to 0 तो हमने यह find करना है, और उसके बाद हमने clay hamilton theorem को use करना है और हमें A inverse find करना है, clay hamilton matrix क्या करता है, यहां को पास characteristic equation बनेगी यहां से जो equation बनेगी, ठीक है, वो क्या होगी, उसमें जितने भी आपके lambda आपे हैं उसको अगर आप A से replace कर दो, matrix A से, तो उसको भी satisfy करेगी मतलब इस matrix का जो characteristic equation होगी, उसमें अगर आप lambda की जगे A भी put कर दो तो उसको भी satisfy करेगी, तो LM find out करते हैं, characteristic equation ज्योंकि A minus lambda identity है करें, LM A minus lambda identity find करते हैं, A हम एक एवाने अल्रडी, lambda times 3 cross 3 काम identity matrix लिख देते हैं, icon को multiply के lambda को, तो lambda ये चीज़ा ज़ेगी, आप जोंकि subtraction है बीच में, हम minus कर देते हैं, corresponding entries को, इसी तरह, 2 में से 0, 1 में से lambda, minus 2 में से 0, 1 में से 0, 2 में से 0, 1 में से 8, lambda तो ये हमारे पास, characteristic equation नहीं, बलकि matrix बन गया, characteristic matrix का हम determined निकालेंगे, और उस square to 0 रखेंगे, तो ये हमारे पास characteristic equation बन देगी, तो हमने A-Lambda I तो एवाला matrix है इसका हमने determinant निकालना है अब determinant आप straight away भी निकाल सकते हैं ठीक है और आप row operations या column operations करके भी निकाल सकते हैं अगर हम expanding R1 के तुरू expand करें 4-Lambda पहली row और पहले column को neglect करके जो बाकी बचता है हमने यहां लिख दिया फिर minus second entry यह इस row को और इस column को ignore करते हैं बाकी जो बच गया हम उसको determinant की फॉर्म में लिख देते हैं यह लिखा हुआ है फिर plus 1 next कौन सा है यह वाला इस row और इस column को ignore करते हैं जो बाकी बच गया हमने इसको यहां पे लिख दिया अब इनका multiply कर दें यहां के किया हुए simplify कर दें इन दुनों को multiply किया minus इन दुनों को multiply किया इसी तरह यह minus इनकी multiplication यह सारा process करके आपके पास simple equation बन जाती है वो यह बन जाती है minus lambda q plus 6x square minus 6 lambda plus 11 is equal to 0 यह हमारी characteristic equation है ठीक है और इसका हम characteristic polynomial कहेंगे अगर इसका हम p of lambda लिखते हैं यह यह की बात है इसका हम इनको नाम देती है यह लेम्डा जिसको हम कहते है characteristic polynomial अब ले हमिल्टन किया कहता है कि अगर हम लेम्डा को replace कर दें A से original matrix है उससे तो यह भी इसको satisfy करेगा यह characteristic equation उसको भी satisfy करेगा A replace करके भी ठीक है तो अब क्योंकि हम A inverse निकालना है तो हम left side से A inverse multiply कर देते है इसके साथ भी left side से A inverse multiply किया इसके साथ भी multiply किया 6 constant है बाहर इसको front पे लिख देते हैं यह भी 6 constant है तो पहले 6 लिख दिया फिर A inverse multiply किया और 11 के साथ भी A inverse multiply किया 0 के साथ inverse multiply करेंगे तो 0 ही आएगा अब यह A power minus 1 और A power 3 तो A square बन जाएगा यह A power 1 और A power 2 minus 1 and 2 तो यह A power 1 आजाएगा तो हम जिरफ A रिखते हैं और यह एक दिश्य को cancel out करके identity matrix रख रहे हैं तो identity आ गया और यह as it is आ गया 11 minus 11A minus inverse यह A power minus 1 और चूंकि हमें यह चीज़ चाहिए तो बाकि सारी चीज़ों को दूसरी जाट पर लेके जाएं तो simplify form में लेके हैं तो यह हमारे पास inverse की यह form बन गई जब हम A inverse निकाल सकती हैं अगर हम A का square लें उसमें से minus 6 time A और minus 6 time identity matrix subtract करें तो हमारे पास 11 से divide कर दें हमारे पास A inverse आ जाएगा अब A square कैसे निकालते हैं A को matrix A को matrix A के साथ multiply कर दें you know the multiplication पहले row को पहले column के साथ multiply करें फिर पहले row को दूसरे column के साथ फिर पहले row को पीछे column के साथ इसी तरह second row और third row के भी हम रही process करते हैं हमारे पास E and P calculations आ जाती है हमारे पास A square आ जाता है 23, 17, minus 1, 8, 3, minus 2, 9, 7, और minus 2, अब simple हमने formula के अंदर A square पूट कर दिया, minus 6 times A, और minus 6 times identity, अब इन सब को multiply करके, इसके साथ 6 multiply के, अगर भी 6 अंदर multiply के, अब सब corresponding entries को add या subtract या जो भी हो कर देते हैं, 23, पहले इन दोनों को किया, हमारे पास ये matrix बन गया, लिए 24, minus 6, minus 24, ये minus identity बना गया, 24, minus 6, क्या आए गया, 18, 18, minus 0, 18, 6, minus 0, 6, इसे तरह बाकि के नहीं किया, तो हमारे पास ये matrix बन गया, अब इन दोनों को कर देते, 23, minus 18, 5, ये 17, minus 18, minus 1, minus 1, minus 6, minus 7, इसे तरह बाकियों के entries आगी, प्रसके 11, 18, इसे दोने करेंड हमारे पास, एन वरसाज एका.